हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Chem Course के इस यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो लेक्चर से हम शुरू करने वाले हैं एक नई यूनिट जिसका नाम है chemicalequilibrium. अब ये chemicalequilibrium क्या होता है, chemicalequilibrium में हम क्या पढ़ने वाले हैं, उसकी बात आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करने वाले हैं। यानी कि इस वीडियो लेक्चर में हम chemicalequilibrium के इंट्रोडक्शन पर बात करने वाले हैं। तो चलिए हम लेक्चर को शुरू करते हैं और समझते हैं सबसे पहले कि chemicalequilibrium आखिर में क्या होता है। तो ये जो chemicalequilibrium है ये हमारी एक फिजिकल chemistry की यूनिट है जिसमें आज हम समझेंगे कि अगर हमारी कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, क्योंकि देखिए यहाँ पे केमिकल जो वर्ड हमने यूज किया है chemicalequilibrium में, जो केमिकल वर्ड स्टैंड करता है वो स्टैंड करता है कि कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है। अब इक्विलिब्रियम का क्या मतलब होता है उसको भी हम समझेंगे, यानी कि हम इस chemicalequilibrium में जो हमारी केमिकल रिएक्शन होती है उस केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड कुछ फिनोमिना की बात करेंगे, कुछ लॉ की बात करेंगे, और वो केमिकल रिएक्शन जब हो रही है तो उस केमिकल रिएक्शंस की क्या-क्या कंडीशंस रहती है उन पर बात करेंगे हम इस यूनिट में कि chemicalequilibrium की क्या कंडीशंस रहती है, chemicalequilibrium हम आखिर में किसको बोलते हैं, chemicalequilibrium में हम कौन सी रिएक्शंस पर बात करते हैं, उनकी बात आज हम के इस वीडियो लेक्चर या हम बोल सकते हैं कि इस लेक्चर सीरीज में हम करेंगे। तो सबसे पहले हम मतलब समझते हैं कि chemicalequilibrium का क्या मतलब होता है। तो देखिए केमिकल का तो मतलब होता है कि कोई केमिकल रिएक्शन। अब हम समझते हैं कि इक्विलिब्रियम का क्या मतलब होता है। तो देखिए इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि अगर कोई प्रोसेस हो रही है, वो चाहे केमिकल प्रोसेस हो या कोई अदर प्रोसेस भी आप ले सकते हैं। हम सिर्फ अभी वर्ड इक्विलिब्रियम का मतलब समझ रहे हैं कि इक्विलिब्रियम क्या मतलब होता है या इक्विलिब्रियम किसको स्टैंड करता है। तो देखिए कोई भी प्रोसेस हो रही हो, चाहे वो केमिकल प्रोसेस हो या अदर कोई प्रोसेस हो, और वो प्रोसेस चाहे लिविंग प्रोसेस हो या नॉन लिविंग प्रोसेस हो, यानी कि वो बायोलॉजिकल प्रोसेस भी हो सकती है या नॉर्मल कोई और अदर फिजिकल प्रोसेस भी हो सकती है। तो वो जो फिजिकल प्रोसेस या जो वो बायोलॉजिकल प्रोसेस या वो केमिकल प्रोसेस होती है, उस प्रोसेस में कुछ ना कुछ चेंज तो हो रहा है, क्योंकि हर एक प्रोसेस के दौरान कुछ ना कुछ चेंज होता है। अगर वो केमिकल प्रोसेस है तो वहां पे कोई ना कोई केमिकल चेंज आ रहा होगा, कोई अगर फिजिकल प्रोसेस है तो वहां पे हो सकता है कोई फिजिकल स्टेट चेंज हो रहा हो, अगर कोई बायोलॉजिकल प्रोसेस है तो हो सकता है कि कोई बायोलॉजिकल रिएक्शन हो रही हो, कोई बायोलॉजिकल चेंज आ रहा हो, और वो जो बायोलॉजिकल रिएक्शन हो रही है, ऑब्वियसली सीधी सी बात है, बायोलॉजिकल रिएक्शन अगर हो रही है तो वो लिविंग थिंग्स में हो रही है, कोई लिविंग थिंग्स है, कोई ऐसी जीवित चीज है, उसमें कोई बायोलॉजिकल प्रोसेस हो रही हो। तो देखिए कि जितनी भी प्रोसेस होती है वो प्रोसेस उस तरफ मूव करती है या वो प्रोसेस उस तरफ जाना चाहती है जिधर से उस प्रोसेस में जो भी फाइनल स्टेप मिले हमें या फाइनल स्टेट में वो प्रोसेस अचीव करे, वो फाइनल स्टेट स्टेबल हो। यानी कि हम बोल सकते हैं, देखिए यहाँ पे आप एक हम एग्जांपल लेके चलते हैं एक केमिकल रिएक्शन का। तो वो केमिकल रिएक्शन में हम कोई हमारे पास में कोई रिएक्टेंट मान लो ए बी है, कोई ये क्या है हमारे पास में कोई रिएक्टेंट ए बी है, ये कोई रिएक्टेंट स्पीसीज है और इस रिएक्टेंट स्पीसीज से अगर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है, मान लो कि कोई प्रोडक्ट सी डी बन रहा है, ये हम नॉर्मली ऐसे ही समझने के लिए ये ले रहे हैं, ए बी हमारा कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है और इस रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में केमिकल चेंज आया, केमिकल प्रोसेस हुई और सी डी मॉलिक्यूल्स बना। और ये रिएक्शन कैसी है, ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, spontaneous reaction, spontaneous reaction. Spontaneous reaction का क्या मतलब होता है कि ये रिएक्शन अपने आप होने वाली रिएक्शन है। इस रिएक्शन को होने में हमने बाहर से कोई फोर्स नहीं लगाया, बाहर से कोई फिजिकल कंडीशन नहीं लगाई। तो जब भी कोई ऐसी प्रोसेस होती है जो कि कैसी हो, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो, और उस प्रोसेस में जो रिएक्टेंट रहता है, उस प्रोसेस में जो रिएक्टेंट रहता है, रिएक्टेंट रहता है, रिएक्टेंट हमेशा प्रोडक्ट में जब कन्वर्ट होता है, प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है, तो जो रिएक्टेंट रहता है वो हमेशा स्टेबिलिटी को गेन करते हुए प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा। यानी कि हम बोल सकते हैं कि ये रिएक्टेंट जो था ये कम स्टेबल था और इसने में अपनी स्टेबिलिटी लाने के लिए या इसने अपनी स्टेबिलिटी गेन करने के लिए एक केमिकल प्रोसेस करी और एक प्रोडक्ट बना लिया। यानी कि हम बोल सकते हैं कि ये जो प्रोडक्ट बना है, ये जो प्रोडक्ट बना है ये कैसा रहेगा, अब ये मोर स्टेबल रहेगा, मोर स्टेबल रहेगा। किस कंडीशन में हो रही है प्रोसेस, ये प्रोसेस स्पॉन्टेनियस हो रही है। जब स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होती है तब ये जो रिएक्टेंट था ये कैसा था, ये लेस स्टेबल था, लेस स्टेबल था। यानी कि हम बोल सकते हैं कि इस यूनिवर्स में जितनी भी प्रोसेस हो रही है जो कि कैसी हो, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो, वो हमेशा किस तरफ जाना चाहती है, तो वो हमेशा स्टेबिलिटी की तरफ जाना चाहती है। तो जितनी भी केमिकल रिएक्शन होती है जो कि स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन होती है वो भी स्टेबिलिटी की ओर जाना चाहती है। उनसे भी जो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा वो प्रोडक्ट उस रिएक्टेंट, जिस भी रिएक्टेंट से बना उस रिएक्टेंट से ज़्यादा स्टेबल रहेगा। अब इक्विलिब्रियम क्या होता है कि जब भी ऐसी कोई केमिकल रिएक्शन हो, जब भी कोई ऐसी केमिकल रिएक्शन हो जो कि कैसी हो, रिवर्सिबल हो, जो कि कैसी हो, रिवर्सिबल हो, जो कि कैसी हो, रिवर्सिबल हो। रिवर्सिबल का क्या मतलब होता है, देखिए आप समझिए कि ये जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा था, ये रिएक्टेंट से जो प्रोडक्ट बन रहा था, ये प्रोसेस कैसी है, ये प्रोसेस हो रही है सिर्फ एक डायरेक्शन में हो रही है कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना, ये प्रोडक्ट स्टेबल हो गया, फिर ये रिएक्शन रुक गई। लेकिन अगर ये रिएक्शन वापस से ये प्रोडक्ट को वापस से रिएक्टेंट में चेंज होता, अगर ये प्रोडक्ट वापस से रिएक्टेंट में चेंज होता, यानी कि अब इस रिएक्शन की डायरेक्ट प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ हो जाती, क्योंकि इस कंडीशन में रिएक्टेंट क्या था, रिएक्टेंट हमारा था ए बी रिएक्टेंट था और ए बी रिएक्टेंट कन्वर्ट होते हुए प्रोडक्ट सी डी बना लेता है। लेकिन कुछ कंडीशंस के बाद में, लेकिन अगर यही प्रोसेस रिवर्सिबल हो जाती कुछ कंडीशंस के बाद, या हो सकता था कि ये नेचुरली अगर रिवर्सिबल प्रोसेस होती तो उस कंडीशन में क्या होता कि ये सीडी अगेन, ये सीडी अगेन रिएक्शन करके एबी में कन्वर्ट हो जाता है। यानी कि इसे आप यहाँ पे समझिए कुछ इस तरह से रिएक्शन होती, एबी हमारा रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स था, ये रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ, सीडी इसने फॉर्म किया, लेकिन ये जो सीडी था अगेन, अगेन वापस से रिएक्शन करते हुए एबी में कन्वर्ट हो गया। यानी कि हम बोल सकते हैं कि जब रिएक्शंस एबी से सीडी की तरफ चल रही थी उस कंडीशन में जो एबी था वो एबी एज ए रिएक्टेंट था, एबी रिएक्टेंट था। लेकिन जब प्रोसेस सीडी से एबी की तरफ जा रही थी उस कंडीशंस में सीडी क्या रहेगा, जब रिएक्शंस सीडी से एबी की तरफ जा रही थी तो उस कंडीशन में सीडी रिएक्टेंट हो जाएगा, सीडी रिएक्टेंट हो जाएगा। और जब सीडी रिएक्टेंट रहेगा उस कंडीशन में एबी क्या रहेगा, एबी प्रोडक्ट रहेगा, एबी प्रोडक्ट रहेगा। और जब रिएक्शंस एबी से सीडी की तरफ जा रही उस कंडीशन में सीडी जो रहेगा वो क्या रहेगा, प्रोडक्ट रहेगा। तो रिएक्टेंट कौन रहेगा, प्रोडक्ट कौन रहेगा, वो किस पर डिपेंड करता है, रिएक्शंस की डायरेक्शंस पर डिपेंड करता है। और एक टाइम के बाद में देखिए जब ये रिएक्शन स्टार्ट हुई होगी, जब ये रिएक्शन स्टार्ट हुई होगी और जब पहला मॉलिक्यूल्स एबी का पहला मॉलिक्यूल्स टूटकर सीडी में फॉर्म किया होगा और जब इसकी इनिशियल कंडीशन रही होगी तो सीधी सी जाहिर सी बात है कि ये जो एबी था इसका कंसंट्रेशन, एबी का कंसंट्रेशन क्या रहा होगा इनिशियल कंडीशन में हाई रहा होगा क्योंकि आपने एबी लिया था। लेकिन धीरे धीरे इस सीडी का फॉर्मेशन होने लगा होगा, सीडी धीरे धीरे बनने लगा होगा और सीडी का धीरे धीरे कंसंट्रेशन क्या करने लगा होगा, इंक्रीज करने लगा होगा और टाइम के साथ में एबी का कंसंट्रेशन डिक्रीज करने लगा होगा। लेकिन एक कंडीशन ऐसी आ जाएगी कि जब एबी और सीडी दोनों का कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, क्योंकि टाइम के साथ में एबी का कंसंट्रेशन डिक्रीज कर रहा है और सीडी का कंसंट्रेशन इंक्रीज कर रहा है। लेकिन एक टाइम के बाद में एबी और सीडी दोनों का कंसंट्रेशन सेम हो जाएगा। उस समय हम बोल सकते हैं कि क्यों, अच्छा एक चीज और, इन दोनों का कंसंट्रेशन सेम क्यों हो जाएगा, तो इन दोनों का कंसंट्रेशन इसलिए सेम हो जाएगा क्योंकि ये जो रिएक्शन हो रही है, जो ये रिवर्सिबल रिएक्शन हो रही है, इन दोनों रिवर्सिबल रिएक्शन जो कि एक फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही है, क्योंकि जब ए बी से सी डी बन रहा उसे हम क्या बोल देते हैं कि ये रिएक्शन कैसी हो रही है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही है। और जब सी डी से सी डी से ए बी बन रहा है, तो उसे हम बोल देते हैं कि ये बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन हो रही है। तो जब फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन हो रही थी तब और बैकवर्ड डायरेक्शन में जो रिएक्शन हो रही थी उसकी अगर दोनों की रेट क्या हो जाए, सेम हो जाए, अगर दोनों की रेट क्या हो जाए, रेट सेम जब हो जाती है तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं कि ये जो प्रोसेस थी, जो रिवर्सिबल प्रोसेस हो रही थी, ये प्रोसेस कौन सी स्टेट में आ गई कि ये प्रोसेस आ गई इक्विलिब्रियम की स्टेट में, इक्विलिब्रियम की स्टेट में आ गई। ये कंडीशन जो रहेगी, ये इस रिएक्शन या इस प्रोसेस की जो स्टेट रहेगी वो क्या हो जाएगी, इक्विलिब्रियम की कंडीशन आ जाएगी। तो आपको समझ में आया होगा कि इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या होती है। तो हम chemicalequilibrium में पढ़ने वाले हैं कि जब भी ऐसी केमिकल रिएक्शन हो जो कि इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आ जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं कि वो रिएक्शन जो थी हमारी वो chemicalequilibrium में आ गई है, वो इक्विलिब्रियम की स्टेट में आ गई है। अब हम बात करते हैं कि ये जो इक्विलिब्रियम की स्टेट आ जाती है किसी भी केमिकल रिएक्शन की, उस समय उस रिएक्शन का ग्राफ किस तरह से दिखेगा उसकी हम बात यहाँ पे कर लेते हैं। तो देखिए, इक्विलिब्रियम की जब भी कंडीशन आएगी किसी भी रिएक्शन के लिए, किसी भी रिएक्शन के लिए जब भी इक्विलिब्रियम की कंडीशन आएगी तो क्या होगा, देखिए इनिशियल कंडीशन में, इनिशियल कंडीशन में जो ए बी रहेगा या जो रिएक्टेंट रहेगा, इनिशियल कंडीशन में जो रिएक्टेंट आपने लिया है उस रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन क्या रहेगा, हाई रहेगा। उस रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन क्या रहेगा, हाई रहेगा। और जो प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है या जो आपका जो भी प्रोडक्ट बन रहा है उस प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन इनिशियल कंडीशन में क्या रहेगा, जीरो रहेगा या कम से कम रहेगा। लेकिन टाइम के साथ जैसे जैसे प्रोसेस होती जाएगी वैसे वैसे इस ए बी का या ये जो रिएक्टेंट रहेगा उसका कंसंट्रेशन टाइम के साथ डिक्रीज करता जाएगा और एक टाइम के बाद में कांस्टेंट हो जाएगा। और जो प्रोडक्ट रहेगा और जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो रहा था उस प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन टाइम के साथ इंक्रीज करता जाएगा और एक कंडीशन के बाद में कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये जो कांस्टेंट की कंडीशन आ जाएगी जब दोनों रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों का कंसंट्रेशन सेम हो जाएगा या कांस्टेंट हो जाएगा, उस कंडीशन को ही हम क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम कंडीशन। क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम की कंडीशन आ गई। अब बात आती है कि ये जो इक्विलिब्रियम की कंडीशन है या इक्विलिब्रियम की जो स्टेट है इसका नेचर क्या होता है। तो ये जो इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है ये होती है डायनामिक नेचर की। किस नेचर की होती है, डायनामिक नेचर की। क्या होता है डायनामिक नेचर, देखिए आप समझिए यहाँ पर कि जो इक्विलिब्रियम कंडीशन होती है, इक्विलिब्रियम स्टेट लिख देते हैं हम, इक्विलिब्रियम की जो स्टेट होती है वो कैसी होती है, डायनामिक नेचर की होती है, डायनामिक नेचर की होती है। क्या होता है डायनामिक नेचर, आप देखिए कि मान लो हमारे पास में दो बीकर थे और उन बीकर में कोई सॉल्यूशन भरा हुआ है और वो दोनों बीकर एक दूसरे से कनेक्ट थे। तो देखिए कि हमारे पास में एक मान लो कोई बीकर ये है और एक बीकर ये था और ये दोनों बीकर कैसे हैं, एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड है, एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड है। और मान लो कि ये वाला जो फर्स्ट बीकर है इसको हमने ए नाम दे दिया, जो सेकंड बीकर है इसको हमने बी नाम दे दिया और इन दोनों बीकर के अंदर कोई सॉल्यूशन भरा हुआ। तो जो बीकर ए था उसमें कुछ इस लेवल तक सॉल्यूशन भरा था, बीकर ए में जो सॉल्यूशंस का लेवल था वो कुछ इस तरह से रहा होगा, और जो बीकर बी था उसमें जो सॉल्यूशंस था उस सॉल्यूशंस का जो लेवल था वो थोड़ा कम था या इस सॉल्यूशन बीकर ए के सॉल्यूशन लेवल से कम था। तो क्या होगा टाइम के साथ में, टाइम के साथ में क्या होगा कि ये जो सॉल्यूशन, ये जो बीकर फर्स्ट था, इस बीकर ए से, इस बीकर ए से कुछ जो भी वो सॉल्यूशन भरा है आपने, वो सॉल्यूशन बीकर बी में आने लगेगा और बीकर बी में सॉल्यूशन का लेवल टाइम के साथ बढ़ता जाएगा और बीकर ए में सॉल्यूशंस का लेवल टाइम के साथ में कम होता जाएगा। और एक टाइम पर, एक टाइम पर आप देखेंगे कि बीकर ए और बीकर बी दोनों में जो लेवल था सॉल्यूशन का वो सेम हो जाएगा। और ये जब लेवल सेम हो जाएगा तो आप देखेंगे, आप वहां पे ऑब्जर्व करेंगे कि अब बीकर ए से बीकर बी में सॉल्यूशन जाना बंद हो गया है और बीकर बी से भी कोई सॉल्यूशन बीकर ए में नहीं आ रहा। मतलब कि आपको लगेगा कि अब ये जो सॉल्यूशन का फ्लो हो रहा था, ये जो सॉल्यूशन का फ्लो हो रहा था, ये सॉल्यूशन का फ्लो रुक गया है, आपको ऐसा लगेगा, देखने पर आपको ऐसा लगेगा, बट एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है कि ये जो सॉल्यूशन का फ्लो था ये कभी भी रुकता नहीं है। इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन को हम बोलते हैं जब दोनों के लेवल सेम हो गए कि ये जो बीकर या ये जो सिस्टम आपने लिए थे ये सिस्टम किस कंडीशन में आ गए, इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आ गए, इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आ गए। तो इक्विलिब्रियम की कंडीशंस में आपको लगेगा कि कोई भी प्रोसेस नहीं हो रही है, कोई भी रिवर्सिबल प्रोसेस नहीं हो रही, लेकिन एक्चुअली ऐसा होता नहीं है। एक्चुअल में क्या होता है कि ये जो सॉल्यूशंस का फ्लो हो रहा था बीकर ए से बीकर बी में और बीकर बी से बीकर ए में, ये फ्लो आपको देखने पर तो नहीं लगेगा कि फ्लो हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में फ्लो हो रहा होता है कि एक टाइम मोमेंट पर, एक टाइम के एक मोमेंट पर जितना सॉल्यूशंस बीकर ए से बीकर बी में आया उतना ही सॉल्यूशंस बीकर बी से बीकर ए में चले जाता है, जिसकी वजह से इन दोनों बीकर के अंदर सॉल्यूशंस का लेवल तो कांस्टेंट रहता है, साथ ही में देखने पर ऐसा लगता है कि कोई फ्लो नहीं हो रहा है, लेकिन वास्तव में फ्लो हो रहा होता है, क्योंकि सेम क्वांटिटी का फ्लो, सेम क्वांटिटी का फ्लो और सेम टाइम पर या सेम मोमेंट पर होता है, इसलिए हमें ऐसा लगता है कि फ्लो नहीं हो रहा, लेकिन एक्चुअल में फ्लो होता रहता है और ये प्रोसेस कॉन्स्टेंटली या कंटिन्यूअसली चलती रहती है। तो हम बोल सकते हैं कि जो भी इक्विलिब्रियम की कंडीशन में है, इक्विलिब्रियम में कोई भी जो प्रोसेस होती है, जो रिएक्शन होती है, वो कंटिन्यूअस होती रहती है, वो कभी भी समाप्त नहीं होती, कभी भी उनका अंत नहीं होता, स्टॉप नहीं होती। तो ये नेचर होता है किसका, इक्विलिब्रियम स्टेट का या इक्विलिब्रियम रिएक्शन का कैसा नेचर होता है, डायनामिक नेचर की होती है। इसके बाद में हम पढ़ते हैं, यहाँ पर एक लॉ पढ़ते हैं और उस लॉ का नाम है Law of Mass Action. अब ये जो Law of Mass Action है ये हम केमिकल काइनेटिक्स में भी पढ़कर आए हैं। अगर आपने हमारी लेक्चर सीरीज देखी होगी तो वहाँ पर भी हमने केमिकल काइनेटिक्स के लेक्चर में Law of Mass Action पढ़ा था। क्या होता है Law of Mass Action, उसको हम डिस्कस करते हैं। पहले इसे हम रफ कर लेते हैं, फिर हम डिस्कस करते हैं कि Law of Mass Action क्या होता है। देखिए, समझते हैं कि Law of Mass Action क्या होता है। Law of Mass Action Guldberg एवं वागे, दो साइंटिस्ट हुए, गुलबर्ग और वागे, उन्होंने दिया था। और ये जो Law of Mass Action होता है ये हमें क्या बताता है कि अगर कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है तो उस केमिकल रिएक्शन की रेट किस पर डिपेंड करती है या उस केमिकल रिएक्शन की रेट को कौन सा ऐसा फैक्टर होता है जो अफेक्टेड करता है, तो वो हमें बताता है कौन, Law of Mass Action. Law of Mass Action पढ़ने से पहले हम एक टर्म पढ़ेंगे, उसका नाम है एक्टिव मास। हेडिंग डाल लीजिए आप, एक्टिव मास। एक्टिव मास, देखो एक्टिव मास क्या होता है। एक्टिव मास को आप इस तरह से समझिए कि आपने कोई रिएक्शन करवाने के लिए कोई सॉल्यूशन प्रिपेयर किया, आपने कोई रिएक्शन करवाने के लिए कोई सॉल्यूशन प्रिपेयर किया। मान लो ये एक सॉल्वेंट है और इस सॉल्वेंट के अंदर आपने कोई रिएक्टेंट सब्सटेंस डाला जिससे आपको रिएक्शन करवानी है। मान लो कि आपने कोई 10 ग्राम रिएक्टेंट सब्सटेंस डाला, तो 10 ग्राम रिएक्टेंट सब्सटेंस डाला तो इस सॉल्यूशंस के अंदर, इस सॉल्यूशंस के अंदर 10 ग्राम आपका जो सब्सटेंस है वो डिसॉल्व हुआ होगा। तो इस सॉल्यूशंस के अंदर उस सब्सटेंस के कितने मोल प्रेजेंट है, उस सब्सटेंस के कितने मोल प्रेजेंट है, उस सब्सटेंस का कितना कंसंट्रेशन ऐसा मौजूद है जो कि रिएक्शंस करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने वाला है, उसी को हम क्या बोलते हैं, उस सब्सटेंस का एक्टिव मास बोलते हैं। इसे आप एक एग्जांपल से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपकी क्लास है, मान लीजिए आपकी क्लास है और आपकी क्लास में टोटल कितने स्टूडेंट हैं, मान लो कि आपकी क्लास में टोटल 40 स्टूडेंट्स हैं और इन 40 स्टूडेंट्स को आपके कॉलेज या आपके स्कूल से कहा गया कि एक फंक्शन हो रहा है और उस फंक्शन को पार्टिसिपेट कर, उस फंक्शन को पूरा हैंडल करना है और उस फंक्शन को आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जो क्लास के 40 स्टूडेंट्स थे उनकी जिम्मेदारी है कि उस फंक्शन को पूरी तरह से या सिस्टमेटिक वे में कराया जाए।
तो ये जो 40 स्टूडेंट्स थे, क्या ये सारे 40 स्टूडेंट्स अपना एफर्ट डालेंगे? क्या ये सारे 40 स्टूडेंट्स उस फंक्शंस को करवाने के लिए अपनी जागरूकता दिखाएंगे? नहीं, ऐसा नहीं होगा। ये सारे 40 स्टूडेंट्स उस फंक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। कुछ पर्टिकुलर स्टूडेंट्स ऐसे रहेंगे जिनको ऐसी एक्टिविटीज़ में इंटरेस्टेड रहते हैं, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे रहेंगे जिनको ऐसी एक्टिविटीज़ करवाने में मज़ा आता, सिर्फ वही स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे और वो पर्टिकुलर फंक्शन करवाएंगे। तो हो सकता है कि इन 40 स्टूडेंट्स में से 15 स्टूडेंट ही पार्टिसिपेट करे, 15 स्टूडेंट्स ही अपना एफर्ट डाले और वो फंक्शन करवाए। तो आपने कितना सब्सटेंस या कितना रिएक्शंस करवाने के लिए सब्सटेंस लिया था और कितना सब्सटेंस आपने लिया था और कितना सब्सटेंस एक्टिव रहा, कितने सब्सटेंस का एफर्ट रहा वो प्रोसेस करवाने के लिए, वही एक्टिव जो प्रोसेस एक्टिव स्टूडेंट की संख्या है, वही एक्टिव स्टूडेंट की संख्या क्या कहलाती है, एक्टिव मास कहलाती है, एक्टिव मास कहलाएगी। तो इस तरह से आपने जो 10 ग्राम सब्सटेंस लिया था, इस 10 ग्राम में से कितना ग्राम, कितना ग्राम या इस 10 ग्राम का कितना मोल, कितना मोल रिएक्शंस करके प्रोडक्ट बनाने में कैपेबल है, प्रोडक्ट बनाने के लिए इंटरेस्टेड है, वही उस सब्सटेंस का या उस रिएक्टेंट का एक्टिव मास कहलाता है। अब अगर मान लो आपको ग्राम में, ये हमने 10 ग्राम लिया था, ये 10 ग्राम लिया था, अब हमें मोल में निकालना है क्योंकि एक्टिव मास को हम हमेशा मोल में लेंगे। मोल में इसलिए लेंगे क्योंकि हमें कंसंट्रेशन के टर्म में लिखा जाता है। और हाँ, एक्टिव मास क्या होता है, एक्टिव मास जनरली कंसंट्रेशन ही होता है, एक्टिव मॉलिक्यूल्स का कंसंट्रेशन होता है। तो ये 10 ग्राम आपने मान लो ले लिया, कोई मॉलिक्यूल्स ले लिया, 10 ग्राम ले लिए कोई मॉलिक्यूल्स के। अब इसे आपको मोल्स में कन्वर्ट करना है, तो मोल्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं आप, मोल्स में कैसे करते हैं कि जितनी ग्राम में क्वांटिटी है, जितनी ग्राम में क्वांटिटी दी है उसको, उसके अपॉन में आप किसको कर देते हैं, molecular, molecular weight, molecular weight को, मॉलिक्यूलर वेट से ग्राम को आप क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, तो आपको मोल में क्वांटिटीज मिल जाएगी। अब एक्टिव मास की हम डेफिनेशन लिख लेते हैं कि एक्टिव मास हम किसे बोलते हैं। तो number of, number of moles, number of moles या ग्राम मॉलिक्यूल भी इसे आप लिख सकते हैं, gram molecule, molecules, number of moles या gram molecules present in, present in per unit volume, per unit volume, per unit volume में किसी भी मॉलिक्यूल्स के कितने मोल्स प्रेजेंट है वही उस मॉलिक्यूल्स का क्या हो जाएगा, एक्टिव मास हो जाएगा। और एक्टिव मास को हमेशा हम इस तरह के ब्रैकेट में लिखते हैं, कंसंट्रेशन को जिस तरह से लिखते हैं कंसंट्रेशन के ब्रैकेट में लिखते हैं, क्योंकि एक्टिव मास भी एक तरह का क्या है, कंसंट्रेशन होता है। और कंसंट्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है, कंसंट्रेशन is equals to क्या होता है, मोल, मोल पर लीटर होता है ना, मोल पर लीटर होता है। तो आपने कितने मोल लिए हैं पर लीटर में, वही उस मॉलिक्यूल्स का या उस रिएक्टेंट का क्या हो जाएगा, एक्टिव मास हो जाएगा। तो एक्टिव मास आपने समझ लिया। अब हम आते हैं कि Law of Mass Action क्या होता है। तो देखिए, चलिए इसे पहले रब कर लेते हैं, फिर हम Law of Mass Action का भी स्टेटमेंट लिख लेंगे। एक्टिव मास आपको यहाँ से समझ में आया। अच्छा, हम पहले एक काम करते हैं, Law of Mass Action का हम स्टेटमेंट लिख लेते हैं, फिर हम इसे समझेंगे कि ये स्टेटमेंट हमें क्या कहना चाहता है। ठीक है, तो the rate of, rate of chemical reaction, chemical reaction, rate of chemical reactions directly proportional, directly proportional to active mass of reactant. क्या बोलता है Law of Mass Action कि रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन, अगर कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है तो उस केमिकल रिएक्शन की जो रेट रहेगी वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी, उस रिएक्टेंट के एक्टिव मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी। अब एक कंडीशन और है यहाँ पर, वो कंडीशन क्या होती है, if, if the, if the reactant, reactant is more than one, more than one, यानी कि जो रिएक्टेंट है आप जो रिएक्शन करवा रहे हो, अगर वो रिएक्टेंट एक से ज्यादा हुए तो उस समय पर जो Law of Mass Action क्या कहता है वो देखिए आप, if reactant is more than one then, then rate of, rate of chemical reaction directly proportional, directly proportional, directly proportional to product of, product of active mass of all reactant. क्या बोलती है कि अगर कोई रिएक्शन ऐसी है जिसमें दो या दो से ज्यादा या एक से ज्यादा रिएक्टेंट स्पीसीज रही तो उस कंडीशन में जो उस केमिकल रिएक्शन की रेट रहेगी वो उन सारे जो रिएक्टेंट है उनके एक्टिव मास के प्रोडक्ट के, एक्टिव मास के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी। देखिए समझिए एग्जांपल से कि अगर मान लो कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, पहले हम सिंगल रिएक्टेंट को केमिकल रिएक्शन को समझ लेते हैं। मान लो हमारे पास में रिएक्टेंट ए था और ये रिएक्टेंट रिवर्सिबल प्रोसेस करते हुए प्रोडक्ट सी में कन्वर्ट हो रहा है, यानी कि ये जो रिएक्शन है कैसी रिएक्शन है, रिवर्सिबल रिएक्शन है, दोनों डायरेक्शन में हो रही है। तो इस कंडीशन में जो रेट ऑफ रिएक्शन रहेगी, जो रेट ऑफ रिएक्शन, अच्छा रेट यहाँ पे दो दो तरह से रिएक्शन हो रही है, एक फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही है, एक बैकवर्ड डायरेक्शन में हो रही है। तो जो फॉरवर्ड डायरेक्शन की रिएक्शन की रेट लिख लेते हैं हम, आर एफ लिख लेते हैं इसे, रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन।
रिएक्शन। तो फॉरवर्ड डायरेक्शन रिएक्शन की जो रेट रहेगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके रहेगी, कंसंट्रेशन ऑफ ए या एक्टिव मास ऑफ ए। अगर हम इसे बैकवर्ड रिएक्शंस के लिए लिखते हैं, यानी सी से ए की तरफ के लिए हम लिखते हैं, तो रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन के लिए आर बी लिख लेते हैं, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी किसके, कंसंट्रेशन ऑफ सी या एक्टिव मास ऑफ सी। तो ये तो हो गई जब रिएक्टेंट आपका कैसा हो, जब आपकी रिएक्शन सिंगल रिएक्टेंट वाली हो। लेकिन अगर यही रिएक्शंस डबल रिएक्टेंट वाली रही या ऐसी रिएक्शन रही जिसमें दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट रहे, चलिए इसे भी हम एक एग्जांपल से देख लेते हैं कि एक रिएक्टेंट ए है, एक रिएक्टेंट बी है और इन दोनों के मिलने से कोई प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है C and D, C and D, and ये C and D again in reactants में टूट रहे हैं, यानी कि ये रिएक्शंस भी रिवर्सिबल रिएक्शंस रही। तो उस कंडीशंस पर, उस कंडीशन पर जो फॉरवर्ड रिएक्शन है, जो फॉरवर्ड डायरेक्शन की रिएक्शन है, उसकी रेट क्या हो जाएगी, R F, rate of forward direction reaction, directly proportional of active mass of A into active mass of B, क्योंकि इन दोनों के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी। ये हमें कौन बोलता है, लॉ ऑफ मास एक्शन। इसी तरह हम बैकवर्ड डायरेक्शन के लिए लिखें, आर बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगी, active mass of C into active mass of D. तो ये हमें बोलता है कौन, लॉ ऑफ मास एक्शन। अब अगर इसी रिएक्शंस में हम अगर इनके डिफरेंट डिफरेंट मोल रहे, मान लो कि इनके मोल रहे कि ए का कोई मोल रहा, बी के कुछ मोल रहे, तो उनको किस तरह से लिखते हैं, चलिए हम यहीं पर लिख देते हैं कि अगर मान लो कि ए के, ए के एन वन मोल रहे, बी के एन टू मोल रहे, सी के एम वन मोल रहे और डी के एम टू मोल हमें दिए गए, तो उस कंडीशंस में हम रेट ऑफ रिएक्शन किस तरह से लिखते हैं फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए और बैकवर्ड डायरेक्शन के लिए। तो हमें पता है, हम केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ चुके हैं कि जो भी स्टाइकियोमेट्री रेशो रहेंगे या जो भी स्टाइकियोमेट्री के जो आंकड़े रहेंगे वो हमेशा हम कंसंट्रेशन की पावर में लिखते हैं उस रिएक्टेंट के। तो यहाँ पर हमारा रिएक्टेंट ए का जो हमारा स्टाइकियोमेट्रिक रेशो या स्टाइकियोमेट्रिक आंकड़ा क्या है, यहाँ पर एन वन है, तो एन वन कहाँ पे आ जाएगा, ए की पावर में आ जाएगा। बी के लिए क्या है, बी के लिए है एन टू, तो एन टू बी की पावर में आ जाएगा। इसीलिए सी के लिए क्या है, एम वन, एंड डी के लिए क्या है, एम टू। तो कुछ इस तरह से हम लिखते हैं रेट ऑफ केमिकल रिएक्शंस के लिए। तो ये है हमारा लॉ ऑफ मास एक्शन, और लॉ ऑफ मास एक्शन में हम जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन है उसे कुछ इस तरह से एक्सप्रेस करते हैं। ये हमने फॉरवर्ड डायरेक्शंस के लिए भी देख लिया और बैकवर्ड डायरेक्शंस के लिए भी देख लिया। इसके बाद में आता है कि ये जो केमिकल रिएक्शन हो रही है, इस रिएक्शन का या जो ये जो रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन हो रही है, इस रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शंस का रेट कांस्टेंट क्या होता है और उस रेट कांस्टेंट को हम किस तरह से लिखते हैं, तो उस रेट कांस्टेंट की बात हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। इस लेक्चर में हम यहीं तक पढ़ेंगे। तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो, अगर आपको समझ में आया हो कि chemicalequilibrium क्या होता है, Law of Mass Action हालांकि हम पहले भी पढ़ चुके हैं, और अगर आपने पहले नहीं पढ़ा हो तो आपको यहाँ पर तो Law of Mass Action समझ में आया ही होगा। तो अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो इस वीडियो लेक्चर को अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। और हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं कि ये जो केमिकल रिएक्शन हो रही है या ये जो हमारी रिवर्सिबल रिएक्शन हो रही है, इस रिवर्सिबल रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट किस तरह से लिखते हैं। तो चलिए हम लेक्चर को यहीं पे फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।